हेलो अस्सलाम वालेकुम students, कैसे हैं आप लोग? खैरियत हैं, उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। Students, today the topic that we are going to discuss is about is about types of solids. Basically solids are of two types, one is crystalline solid and another one is a amorphous solids. तो सॉलिड की जस्ट दो कैटेगरीज हैं students. एक को हम क्या कहते हैं, Crystalline solid, Crystalline solid, और दूसरा जो है हमारे पास वो है students, अगर इसको हम दो हिस्सों में इस तरह डिवाइड कर दें, एक हमारे पास होता है amorphous solid, amorphous solid. अब इनमें फ़र्क क्या है students? Basically just arrangement of atoms का फ़र्क है। Crystalline solid असल में क्या होते हैं कि these are solid in which atoms, molecules और ions are regularly arrange in a three dimensional order. ये क्या होते हैं students? Three dimensional order, और आप इसको कह सकते हैं कि यार ये रेगुलरली, रेगुलरली अरेंज्ड होते हैं students. सिंपल आप ये कहना कि इनमें एक ख़ास तरतीब पाई जाती है। फॉर एग्जांपल आपके, आपके पास एक क्रिस्टल है तो एक ख़ास किस्म के उनके जो यूनिट सेल होते हैं, क्यूबिकल फॉर्म है, ये आपस में एक बिल्कुल सही तरतीब के साथ आपस में क्या होते हैं students, जुड़े हुए होते हैं। अभी इसी यूनिट सेल के अंदर बेसिकली अगर आप एन ए सी एल को देख लें, क्यूबिकल फॉर्म होती है, इसके अगर आप यूनिट सेल को देखें तो हमेशा इस यूनिट सेल के अंदर जो आयंस लगे हुए होते हैं, तो हमेशा आप चेक करेंगे कि पॉजिटिव आयंस के सामने बिल्कुल माइनस नेगेटिव वाला आयंस लगा हुआ होता है, और ये बिल्कुल एक ख़ास तरतीब के साथ आपस में क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, एक ख़ास तरतीब के साथ ये जुड़े हुए होते हैं। तो ऐसे तरतीब से बनी हुई जो सॉलिड्स होते हैं इसको हम क्या कहते हैं, Crystalline solid. इसकी एग्जांपल आप N A C L, A G, N O three, जितने भी हमारे पास साल्ट्स होते हैं तकरीबन ये regularly three dimensional repeating arrangement में पाए जाते हैं। जबकि amorphous solids के अंदर ये बिल्कुल उसका बिल्कुल अपोजिट होता है, इनमें कोई ख़ास तरतीब नहीं होती। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके पास ये है तो इनकी कोई ख़ास तरतीब नहीं है, कोई एटम किधर है कोई किधर है, तो कोई ख़ास तरतीब से ये बनी हुई चीज़ नहीं होती। ऐसे सॉलिड्स को हम कहते हैं क्या? Amorph. A means not, morph means shape. तो अगर आप इसकी डेफिनेशन लिख लें कि the solid in which the atoms, molecules और ions are arranged are sorry are not arranged in a three dimensional shape और ऑर्डर। इसकी एग्जांपल्स आप ऐसे लिख सकते हैं जैसे हमारे पास प्लास्टिक्स हो जाते हैं जितने भी आपके स्टूडेंट्स, इसी तरह आपके पास ग्लास हो गई है, रबर हो जाता है। इन तमाम चीज़ें में कोई ख़ास तरतीब या अरेंजमेंट आपको दिखने को नहीं मिलती। इसके अलावा आप क्रिस्टलाइन फॉर्म को भी Amorphous फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। अब वो कैसे कर सकते हैं कि किसी भी क्रिस्टलाइन फॉर्म को अगर आप हीट करें और उसको फ़ौरन कूल्ड कर दें तो एक क्रिस्टलाइन फॉर्म भी Amorphous फॉर्म में चेंज हो सकता है। अब इसकी बेसिक रीज़न क्या है कि क्रिस्टलाइन फॉर्म के अंदर तो उनको टाइम मिल पाता है चीज़ों के आपस में अटैचमेंट में सही तरतीब में के आने में, लेकिन अगर आप उसको फ़ौरन से हीट करें और फ़ौरन से उसको ठंडा कर दें तो वो जो एटम्स होते हैं उनको टाइम नहीं मिल पाता उसको सही तरीके से प्रॉपरली अरेंज होने में, जिसकी वजह से वो डिफरेंट फॉर्म में आ जाते हैं, यानी उनके एटम्स जगह जगह पर ठहर जाते हैं, जिसकी वजह से ये क्रिस्टलाइन फॉर्म भी, भी Amorphous फॉर्म में कन्वर्ट हो सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही।
Like a Hellcat.